हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब दोस्तों अस्वावी का मेरे यूट्यूब चैनर टेकनिकल सपोर्ट आसिस में स्वागत है फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम आपको Google AdSense आइडेंटी बरिफिकेशन लाइप करके दिखाने वाले हैं जैसा कि फ्रेंट्स आप लोग जानते हैं कि Google में 10 डॉलर होने के बाद हमको वेरिफिकेशन करना होता है तो सबसे पहले हमको टेकिश्टोप साइट चुनना है उसके बाद फ्रेंट्स हमें Google AdSense पे क्लिक करना है तो उसके बाद फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि मेरे Google AdSense में लगबग 12 डॉलर सो हो रहे हैं तो आपको सबसे पहले मैं बता दूँ फ्रेंट्स की उपर की तरफ मेरे चैनल का प्रोफाइल सो हो रहा है आप देख सकते हैं तो हमें इस प्रोफाइल के उपर क्लिक करेंगे तो चलिए प्रेस करके क्लिक कर लेते हैं इस पर क्लिक कर लेते हैं और माई एकाउंट पर क्लिक करते हैं कि अतो हम्भाइए एक पुर्योगी किंग एक करने को यहाँ पर सबक्रेंस यहां पर देख सकते हैं आप मेरे चैनल का नाम सो हो रहा है और कि आप देख सकते हो wifi पर्सरील इन्फॉरमेशन आधो यहां पर 7 option सो हो रहा है 7 option में से जो 7 last option है इसके उपर हम प्रेस कर लेंगे payment and subscribe पर टेर्ट आप यहां पर देख सकते हैं payment method का option आ रहा है कि इसके उपर हमको के लिख कर लेना है इस पर प्रेस करने बाद फ्रेंड्स यहां पर हमारे पास आप देख सकते हैं थोड़ा नेट सुलो है इसलिए आप भी स्कीप ना करें यहां पर भी आपको चार उप्शन स्यो हो रहा है तो जोल्ए सबसे आप देख रहे हैं मैं आप को क्लिक पर है कि भी आपको कर दोखाता हूँ उतरु है कि यह सैटेंग वाल देखे चार आप सने जोुलिख का सैटों अब सने की इस सैटींग वाले आप्शन पर हमको प्रेस करना है तो चलिए इस पर प्रेस हम करते हैं तो दीखे फ्रेंड्स सेटिंग वाले ओप्सन पर करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा इसमें हमारा सारा Member ID, Profile बगएरा Address बगएरा AdSense Account की सारी डिटेल आईगी तो यहां से Friends सबसे पहले हमको करना क्या है कि हमको यहां से अपने Address को जो है वो Change करना है जो कि हमारे Document में Address है वही Address हमको यहां पर फिलप करना है तो मैं आपको सारा Address फिलप करके फिर आपको दिखाता हूँ तो Friends आपको भी कुछ इस तरह से Address फिलप करना है और उसके बाद Friends Address फिलप करने के बाद आप देख सकते हैं Address फिलप करने के बाद इसको हम Save करेंगे तो मैं आप नीचे की तरब आपको दिखा रहा हूं कि इसमें सेफ करने का option दिया गया है तो देखे फ्रेंट्स यहां पर आपको सेफ करने का एक option दिया गया है तो यहां से हम इसको सेफ करेंगे आप एक बार और address को verify कर लें इसी तरह से आपको अपना address डालना है आपको टोटल address नहीं डालना है आपको अपना सहर अपना pin code इस तरह से address डालना उसके बाद friends हम address पर आएंगे और यहाँ से friends आप देख सकते हैं यहाँ पर यदि कोई duplicate address है तो उसको हम remove कर लेंगे तो दुबारा से चलते हैं setting पर और यह तो फ्रेंड सेधी आप में चैनल पर पहली बार विजीट आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को भी प्रेस कर लें क्योंकि हम टेकनलोजी की वीडियो अपने चैनल पर लाते रहते हैं तो देखें इसके बाद हमको करना क्या है कि हमको अपना जो ओप्सन है यहाँ पर मैं आपको दुबारा से दिखा देता हूँ फ्रेंड जैसा कि आप लोग जानते हैं कि उपर की तरफ एक नोटिप्रिकेशन सो हो रहा है इस नोटिप्रिकेशन के उपर हमको किलिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं बेरिफाई झाओ का उपसन आ रहा है तो इस बेरिफाई के नाओ के उपसन पर हमको फ्रेंटेश करना है तो चलिए फ्रेंट्रेंस क्रेंड करने के को update करके फिर हम आपकोfinally दिखाते हैं कि हैं को तो यहां भी हम सारा कुछ फिर से update करेंगे और update करने के बाद आपको हम सारा detail में यहां है दिखाते हैं बिलकुल आप बिलकुल वह इसमें गलती न करें क्योंकि क्योंकि तीनी चांस मिलता है हमको identity verification का यदि तीन बार identity verification गल्द हो जाती है तो उसके बाद friends बहुत मुस्किल हो जाता है और जब तक identity verification नहीं होगा तब तक आपकी payment hold पे रहेगी और इसके अलावा हो सकता हैगी आपकी तो दीखे friends यहाँ पे हम जो address line 1 सो हो रहा है इसमें हमको अपने सहर का जो name है सिर्फ उसको फिलप करना है और इसके साथ अपना जो सहर का pin code है उसको फिलप कर लेना उसके बाद friends यहाँ पे document में हम pen card को लगाएंगे क्योंकि pen card government ID है इसके अलावा pen card सबसे best है तो pen card को हम यहाँ से select कर लेते हैं तो friends आप लोग कहोगे कि address की identity कैसे होगी तो आप जैसा की जानते हैं कि pen card के साथ आदार card अटेच है तो जो आदार पे address है आप वही फिलप करना तो चलिए pen card को यहाँ से select हम करेंगे और दीखिए friends upload हो रहा है और friends एक चित ध्यानक ना कि pen card जो है वो साफ होना चाहिए बिलकुछ साफ pen card को ही upload करना है नहीं तो verification फेल हो सकता है उसके बाद friends यहाँ पे हम इसको submit पे click कर लेंगे और थोड़ा wait करेंगे तो देखिए friends यहाँ पे हम को कहरा the process में fake a future यानि आपका यह जो process है verification में इसमें कुछ दिन का time लगेगा तो जब तक आपको wait करना है और उसके बाद go it पे हमको press कर देना है तो चलिए go it पे हम इसको press कर लेते हैं तो go it पे press करने के बाद friends कुछ इस तरह का option आएगा verify your identity यहाँ भी यही कह रहा your identity verification view in process यहाँ आपके identity verification process पे प्रोसेस पे प्लीज वेट तो फ्रेंट्स आप इस तरह से अपनी गूगल एड़स आइड़न को कर सकते हैं तो कुछ दिन का time लगेगा तो आप इंतजार करें I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी है और यदि वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल टेकनिकल सपोर्ट आसिस को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें तो मिलते हैं दोस्तो एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन बंदे मातरम